हेई फिस्ट स्वागत थे आपको मैं हो गताम अज एक स्विल इंजिनेर आप दिए बिदिंग में डियल कॉंश्टक्स गलेक्टर सिरीज पहला दिने के टॉपिक त़ सिमें का कॉणी का उपर मतलब सिमेंड का क्वालीटिए कैसे टिस्ट किया जाता है जिसका घर अभी बन रा या अवाग में बना आएंगे उसके लिए बहुत इम्पोर्टिंट टॉपिक है आज के टॉपिक के सेडिंग टाइम अप सीमेंट मतलब सीमेंट में पानी डालने के बाद सीमेंट का जो मिक्सचर बनता है और मिक्सचर कितना समय के अंदर यूज करना चाहिए आपने हमें सही देखा होगा द्यारमेट प्लास्टर करते वक्त प्लास्टर दिवार से खोल के पड़ जाता है क्ता नीचे तो ये सब क्यों होता है समय के मेंटरल के प्रोबiquement से होता है इस प्रोब्लम को सौ्ड कईसे करेंगे पता है नहीं पता है इस प्रोबिम को साथ करने यह 30 minutes 30 minutes यह minimum समय है 30 minutes और कुछ ज्यादा minute का अंदर आपको यह mixture को mix भी करना है और mix करके काम भी कर लेना है कि यह time span अगर cross हो गया that means initial setting time 30 minutes जो है यह अगर cross हो गया तो क्या होगा इस mixture का जो plastic property है यह ध्यूद्रे loss होता जाएगा मतलब यह जो binding properties है यह ध्यूद्रे loss होता जाएगा और यह mixture completely plasticity loss करेंगे 10 गंडे का अंदर मतलब यह 10 गंडे के बाद अगर यह mixture अब use करेंगे तो क्या होगा यह mixture अब use नहीं कर पाएगे मतलब इसका जो plastic properties है यह totally loss हो चुका है और इसका जो binding properties है वह भी totally loss हो चुका है तो यह दिवार में लगाने से कुछ नहीं होगा यह अपना ज़ड के पढ़ जाएगा suppose आप दिवार में plaster के कम करवाएगे तो इसके लिए का करना होगा cement sand and water का mix बनाएगे mix बनाके 30 minute का अंदर completely कम कर लेना होगा आपको यह 30 minute बहुत ही कम समय है इसके अंदर यह कम करने के लिए क्या करना होगा 30 minute में आप कितना कम कर सकते हैं मतलब plastering का कम यह पहले slate करना होगा यह slate करने के बाद उसके लिए कितना quantity material चाहिए कितना sand चाहिए कितना cement चाहिए यह fixed कर लेना होगा आपको मतलब उसके बाद क्या करेंगे उसको mix पर लेंगा 30 minute का अंदर कम कर लेंगे तो यह कम perfectly होगा उसके बाद फिर 30 minute के लिए mix करेंगे और आप काम करेंगे यह perfectly कम कर पाएंगे आप नहीं तो थोड़ा error आजाएगा और मिक्सर को 10 गंड़ा बाद यूज़ करेंगे तो क्या होगा ब्लास्टर दिवार से छोड़के पड़ जाएगा तो इनिस्याल जो सेटिंग टाइम है और फाइनल जो सेटिंग टाइम है वह है तेन आवर्स मतलब 10 गंड़ा यह ओडिनेरी पोर्टलान सीमेंट के लिए पुर्टलान सीमेंट के लिए है मतलब जो सेटिंग जल्दी सेटिंग होज़ाता है उसके लिए इनिसल इनिसल जटिंग टाइम है इनिसल पाइनल डे Arg curanie में है वाइन फेननल जो ईसके लिए निसल जो सेटिंगेर स seulementि पाइनल मेंकेश्ट कम दावर्ट होता है आज के नहीं तो इसे पारफूल वीडियो आप मिस कर जाएंगे अगर वीडियो अच्छे लगे तो जरूर लाइक कीजिएगा क्योंकि वीडियो बनाना में बहुत मेंनाज लगता है और अगर कुछ कोई इस वीडियो को पर जरूर कमेंट कीजिएगा और एक रिकोष्ट है आप से इस वीडियो को social वीडियो में share करके भाराल बना दीजिए इससे क्या होगा जिस जिस कुस लग जरूरत है उससे भी कूष हमझे नमीत रहीज़़ा